मेरे पास ना परसों मरीज आई, मैंने उसको रख के डांटा है। और ना मैं फ्रस्ट्रेट हो चुकी हूँ लोगों की ये वाले हैबिट से, पेरेंट्स के ये वाले हैबिट से। उसको ना वायरल हुआ, वायरल के कारण वो मेरे पास आया तो मैं उसकी सब चेकअप करी, सारा चीज़ें करी, उसको दवाई दे दी। उसकी मम्मी ने मेरे से पूछा ये कब तक ठीक हो जाएगा मैम? मैं बोली दो खुराक में अभी उसको आराम हो जाएगा, सुबह तक तो उसको फ्रेश लगने लगेगा, अच्छा महसूस करने लगेगा। तो बोलती है रात बिरात अगर उसको ज़्यादा तकलीफ हुई तो एलोपैथिक दवाई दे सकते हैं क्या? मैं बोली हाँ ठीक है दे सकते हो, अगर एकदम ज़्यादा लगा तो गैप में रख के देना बस। तो बोलती है ठीक है, फिर कल मैं इसको स्कूल भेज दूँगी। एंड आई वॉज लाइक क्या ही माँ लोग हैं ये लोग, क्या कर रहे हैं अपने बच्चों की ज़िंदगी के साथ। फिर मैं बोली क्यों, कल अगर आप उसको स्कूल भेजो, मतलब कल स्कूल भेजना बहुत ज़रूरी है क्या, कुछ है क्या उसके स्कूल में? बोली नहीं नॉर्मल है। तो मैंने बोला अच्छा ठीक है, तो क्या आप, आप क्या सोचते हो वो एक दिन में कलेक्टर कमिश्नर बन जाएगा? इतना ज़रूरी है क्या उस बच्चे को भेजना? मैं आपको सिचुएशन बताती हूँ मैं क्यों डांटती, मैं नॉर्मली नहीं डांटती हूँ। वो बच्चा छः सात साल का है और माँ उसको उसकी गोदी में लेके आई थी, मतलब वो इतना थका हुआ महसूस कर रहा था कि वो चल नहीं पा रहा था और उसकी माँ को उसको दूसरे दिन स्कूल भेजना था। उसकी आंखों में कंजक्टिवाइटिस जैसे तकलीफ हो रही थी, राइट, वो आंखें लाल हो ही पड़ी थी। अब हर एक माँ को इतना बात तो पता होती है ना कि जब अगर किसी को कंजक्टिवाइटिस आई हो तो उसको स्कूल नहीं भेजो, क्योंकि और बच्चों को इन्फेक्शन फैलने का डर डर है। प्लस हर एक माँ को ये बात भी समझ में आनी चाहिए कि अगर किसी बच्चे को कंजक्टिवाइटिस आई है और वो पढ़ाई कर रहा है तो उसकी आंखें खराब हो जाएगी, वो बच्चा अंधा भी हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में मत भेजो ना, राइट। आप कंडीशन देखो ना बच्चे की। और दूसरा क्या होता है मैं आपको बताती हूँ, हर एक साइंस ऐसा मानता है, चाहे एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, हर एक साइंस ये बात मानता है कि अगर कोई बच्चा बीमार है या कोई भी इंसान बीमार है और वो अब ताकत परिश्रम कर रहा है, ताकत लगा के एफर्ट्स दे रहा है, तो उसकी वाइटलिटी कमज़ोर हो जाएगी, उसकी इम्यूनिटी और डाउन होगी, उसका वाइगर ख़त्म होने लगेगा, उसके शरीर का ओज नष्ट हो जाएगा, राइट। तो ये बात पता नहीं माँ बाप क्यों नहीं समझते। फिर पता है वो मेरे से कैसे कंप्लेन करते, मेरा बच्चा ना दीदी पढ़ाई में पहले बहुत अच्छा था, अब उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता। कहाँ से लगेगा, पहले वो इतना याद कर लेता था, अब वो याद नहीं कर पाता। पहले वो इतना खा लेता था, अब कुछ नहीं खा पाता। यार किसने खराब किया उसकी हालत, राइट। तो फिर मेरे को उसको डांटना पड़ा कि आप क्यों बहस कर रहे हो मेरे से, क्योंकि मैं एक बार उसको और समझा दी थी कि इसको कल मत भेजना, फिर भी वो मेरे को दोबारा वही बात बोली थी। फिर मैं बोले अब तो इनफ हो गया और ये अब इसको समझाना ज़रूरी है ताकि मैं इनको समझाऊं तो बाकी और लोग जितने बैठे वो भी सुने।
और इस बात को समझ ले। फिर मैंने उनको एक्सप्लेन किया ये सब बातें कि आप ये सब चीज़ें समझो। जब जो डॉक्टर्स बोलते हैं ना, वो ऐसी बेवकूफ़ी में नहीं बोलते कि अगर कोई बीमार हो तो उसको स्कूल मत भेजो, बीमार है तो कोई मास्क लगवा दो, मास्क लगा के कहीं भी भेजो, वो ऐसे ही नहीं बोलते। उस बच्चे को भी उतना ही नुकसान होता है उससे, राइट। तो ये माँ बाप को समझने की ज़रूरत है, है ना। और अगर आप टैपिंग करो, ये सब भी करो ना, तो इसके साथ ये सारी चीज़ों पे भी ध्यान रखना है। अदरवाइज़ आप उस बच्चे की ज़िंदगी ख़राब करोगे। अगर आप ऐसे ही उसको अगर एग्ज़ाम भी है ना, मैं ये बोलती हूँ, तो कोशिश करो कि वो एग्ज़ाम बाद में दे ले, उसको उस दिन पेपर देने ना जाना पड़े। फिर मैंने बोला अगर आपको अपने बच्चे से बहुत प्यार है ना, सच में प्यार है, तो ती, अगले तीन दिन उसको बिल्कुल स्कूल नहीं भेजना। अगर अदरवाइज आप उसको और नुकसान करोगे, क्योंकि एक तो वायरल का सीज़न चल रहा है, तो और उसको दोबारा से बीमार बीमार होने की वो रहेगी, नौबत आएगी। और अगर एक बार इंसान ठीक होने के बाद दोबारा बीमार पड़ता है ना, तो संभाल वो मतलब एक तरीके से मौत के मुंह में जाने लगता है, क्योंकि अब उसको उसकी बॉडी कैसी हो गई, अंदर से वीक हो गई। तो अब उसको जो बीमारियां हो, बीमारी पड़ेगी ना, उसको जो वायरल इन्फेक्शन होगा ना, वो बहुत ज़्यादा अंदर तक होगा, डीप तक होगा, वो उसको और अंदर से खा जाएगा। इसलिए हमेशा पेरेंट को ये कोशिश करना चाहिए कि अगर एक बार बुखार ठीक हो गया ना, तो जल्दी से दोबारा ना चढ़े, अदरवाइज़ वो पूरा जाएगा, राइट। <laughs> तो अपने बच्चों के ऊपर इतना दया करना, ठीक है। लोग करते हैं ऐसी ऐसी बेवकूफ़ियाँ, और पता होता है उनको सबसे बड़ी बात कि भाई ये नॉर्मल कॉमन सेंस की बात है या नहीं कि बुखार हो तो नहीं भेजना है। और कम से कम किसी को भी बुखार से उठने में तीन दिन लगता है, नहीं, लेकिन पेरेंट्स को पता नहीं क्या करना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और हर एक चीज़ में सिर्फ बड़े, मतलब अगर कोई बड़ा भी है ना, तो उसको ये ध्यान रखना चाहिए। अदरवाइज वही बुखार जो आपने दबा लिया है, वही तकलीफ़ें जो आपने झेल ली है उस समय, वही फिर बाकी बीमारियां बनती है। कहीं वही चीज़ आगे चल के आर्थराइटिस बनती है, क्योंकि आपके जोड़ों में ताकत नहीं बचेगी, वो कर, वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएंगे, कहीं उसी के कारण आपकी बॉडी का साइनोवियल फ्लूइड कम हो जाएगा, ऐसी ऐसी तकलीफ़ें होती हैं। तो हर एक इंसान को बीमारी से थोड़ा सा संभल के चलना चाहिए। बीमार हुए हो मतलब शरीर आपका ये मैसेज देने की कोशिश कर रहा है कि आपको अभी आराम की ज़रूरत है। सबसे पहला मैसेज यही होता है। दूसरा, ज़रूरत से ज़्यादा थकने की ज़रूरत नहीं है। आप थके हो इसलिए बीमार किया गया है आपको, क्योंकि अगर आपको शरीर बीमार नहीं करेगा ना तो आप और काम करोगे तो उससे मर जाओगे, इसलिए रुक जाओ या शरीर का अंग खराब कर लोगे, राइट। तो ये होता है जैसे।